गूड्मोर्निंग स्टुडेंट्स आज का हमारा टौपिक है हडपा सुवलाजेशन हडपा सुवलाजेशन में सबसे बसे पहले हैम करेंगे हडपा सुवलाजेशन का नाम करण याई नॉमिल केजल ऐजवाजेशन हड़पा सी एलाजेशन को पहले सिंदू गाटी की सब्वेता का नाम दिया गया था क्योंकि हड़पा सब्वेता के जितने भी सैंटर्स जिनकी शुरू में खोज हुई थी वो सिंदू और उसकी सायक नदियों के आसपासी मिले थे जिसमें सिंदू, सतलूज, ब्यास, चिनाव, जेलम, रावी और सरवस्ति नदि जो कि अब लुप्त होगी है इन साथ नदियों के आसपासी इस सब्वेता के सैंटर्स मिले थे इसलिए इत्यासकारों ने इसको सिंदू गाटी की सब्वेता का नाम दिया था प्रंदू बाद में इसके कुछ और सेंटर्स की भी खोज हुई जो कि इन नदियों से या इस सिंदू गाटी से काफी दूर थे इसलिए इत्यासकारों को लगा कि यह जो इसका नाम करण है सिंदू गाटी की सब्वेता वो इसको कहना तरक संगत नहीं होगा इसलिए इसका नया नाम दिया गया हडपा शिवलाजेशन क्यूंकि हडपा इस सब्वेता का प्रमुख के अंदर भी है और सबसे पहले खोज भी 1921 में हडपा की होई थी इसलिए आब इसे हडपा सब्वेता का नाम दिया जाता है Second है इसमें कि इस सब्बेता की खोज कैसे होई तो खोज में इसमें सबसे पहले अंगरेजी पीरियर्ड के अंदर इस सब्बेता की खोज होई थी और अंगरेजों के राज में आर्केलोजिकल सर्वे उफ इंडिया एक प्रमुख डिबार्मेंट होता था जो की बारत में इतियास के शुरुतों की खोज करते थे और इतियास का निर्मान करते थे इसी में हड़पा सर्वेता में सबसे पहले जो परमुख योगदान है वो Archaeological Survey of India के उस टाइब के चेर्मेन कनिकम थे जिनोंने हडपा बे सबसे पहले काम किया परमतुबाद में Sir John Marshall जो की Archaeological Survey of India के उस टाइब के डारेक्टर थे उनके एन रिक्षन में हडपा और मोजोदलो इन दो केंदरों के खुदाई का काम शुरू हुआ और हडपा की खुदाई देयाराम सानी की नेत्रितम में होई और मोजोदलो की आरडी बिनर जीगिन नेत्रितम में है 1921-22 में हडपा और मौन जोद्रो इन दोनों की खोज होई और इसमें सर्जाम मार्शल का भी बहुत बड़ा योगतान था इस परकार हडपा की जो खोज है वो 1921-22 में अंग्रेजी पिरड में सर्जाम मार्शल जो की आर्केलोजी सर्व इंडिया के डारेक्टर थे उनके डिरिक्शन में दयरामसानी और आडी बेहORAशल ने की थी तो यह था कि इस सब्वेता को इसका जो नमिन क्रिक्चर है उसका जो नामतर है वो किस अधार पर है और उसके बाद है second इसका कि इस सब्वेता की discovery यानि खोच क्या से होई third हम इसमें करेंगे इसका time period इस हड़पा सब्वेता का time period क्या था तो इसके time period को लेकर काफी इत्यासकारों में वत्वेद है मौर्टिमर विलर इन्हों ने यही का कि हड़पा सब्वेता 2500 BC से लेके 1500 BC के बीच रही है इसी परकार सर जौन मार्शल जरह है उन्हों ने यह का कि यह सब्वेता 32 से 2750 के बीच रही है प्रन्तु जो रेडियो कारबन डेटिंग टेखनीक है जो की scientific टेखनीक है उसके अधार पर यह पाया गया कि यह 23 से लेके 1750 BC के बीच यह सब्वेता रही है तो इस परकार 32 सब्वेता का जो काल है या जो time period है वो 23 से 1750 है अब हमें करेंगे कि इस सब्वेता का पतन डिकला लिए कि यह इतनी बड़ी सब्वेता थी और यह 23 से 1750 के बीच रही प्रन्तु 1750 में इसका पतन हो गया तो इसके पतन के क्या कारण हो सकते हैं हड़पा सब्वेता के कोई लिखित सरोग नहीं मिलते हैं सिरफ archaeological sources है उसी पर हमें rely करना पड़ता है इसलिए वहां से जो भी हमें खुदाई से प्राप्र समान मिला है मोरे मिली है बिट्टी के पतन मिले हैं उनसे में हड़पा सब्वेता के पतन के बारे में पतन नहीं चलता है कयास लगा जाते हैं कि हड़पा सब्वेता के कारण हो सकता है कि नदियों ने मार बदल लिया हो हो सकता है की बार-बार भार आने की वज़े से नगर टबाव गयी हो, सभवव जबाय तबाव हो हो सकता है ब्याजकर भुकम पाया हो या कोई और नैचुरल कालमेटीज आई हो जिससे की यह सभवववववा पतन हो गया प्रतु प्रमुक कारण जो इत्यासकार मानते हैं कि हड़पस अबतागा पतन आर्यों ने किया आर्यों उस समय लाज नमबर्ज में जो है खेबर पास और दूसरे पासिज के तुरू इंडिया में मद्देशिया से आने शुरू हो गे थे और यहां पर आकर वो दिर दिरे बसने शुरू हो गे वो तो एक पशुपालिक थे चरवाओं की खोज में वो यहां पर आये थे और ट्राइबल पिपल थे लड़ाती पिपल थे और उनके पास लोई के अत्यार थे उनको लोई का ज्यान था और गोड़े रखते थे और वो ल हरपा सब्वेता का पतन आर्यों के द्वारा हुआ उसके बाद है कि हरपा की विशेस्ता है कि इस सब्वेता की फीचर्स क्या है फीचर्ज में हडपा सब्वेता जो है वो दुनिया की सबसे पुरानी सब्वेता होई है दुनिया में पुरानी जो सब्वेता ही हुई है युनान की सब्वेता है रोम की सब्वेता है मैसोपटेमिया की सब्वेता है मिसर की सब्वेता है इनके संकली ही हडपा सब्वेता रह कर सकते हैं कि हमारी सब्वित हैं दुनिया में सबसे और उनसे सरच थी व deconst Dynamite इसके इलावा जो गड़ं अब्स पर आध उनको लोई का घ्याण नहीं था और इसलिए सब्वत को कांस्य की संवेता कहा जाता है और कांस्य मैटल से ही जो सारी ज़्यादा समानिया पर देखने को मिला hem इसके दावा इनके हां भैलों का ज़्यादा मेतल था और उसके दावा यह पुदृ कुछ पुद्र्शु ऐसे थे जिनको दार्विक भी मानते थे, कुछ ऐसे वरिक्ष भी थे, जिनको ये धार्विक मानते थे, यानि हडपा के लोग भी परकर्ति के पुजक थे, हडपा के समयता के लोगों को गोड़े का ज्यारनी था, गोड़े को वाइल्ड एनिमली मानते थे, इसलिए शैनिक सबसे खास विशेश हैं वह है वहां की टाउं टाउं प्लेडिंग एतने पुराने समय में इतनी पुराणे विशम में कई किसी वी सबेक्य को नहीं मिली है उनसमें सभी में बाहर एक boundary wall वाल उनने gates लगे हुए है और और अपर city गॉत उपरी दुरग कह सकते हैं, जाएं फ्लोरिशेल लोग रहते होंगे, और एक लोवर टाउन है, सबी जितने भी सिंदुगाटी या हड़पसबयता के अंदर बिले हैं, वो सबी में जो एक इतरा के उपर सिटेटल है, निचे लोवर टाउन है, एक सिर्फ डोल वीरा, एक ऐसा गजरात में मिला है, जिसमें सिटेडल, मिडल टाउन और लोवर टाउन, ती र हैं, बाqी सबी जितने भी इसके एक के अंदर है, हड़पसबयता के, उनन में सिटेडल और लोवर टाउन है, भाबदरी वाल है, गेट्स लगेव हैं, उसके अलावा अंदर पहले एक सबसे हैं और उसे ऑध चोटी सब्के और फिर और चोटी सब्के रर नालियां बड़ी होईließen सिस्टम था नालिया धकी थे तो वासदर से थे नगर कहीं भी देखने को दुनिया में नहीं बिलते थे इसलिए हडपा सप्यतागी सबसे जो खास बात है वो है कि यहांगी पाउप लेनिंग कि इतनी पुराणे समय बेभी यह जो नगर थे यह बहुत सुन्यूजी तरीके से बसे हुए थे उसके बाद हम करेंगे यह लाइफ ओफ हडपन पीपल लाइफ ओफ हडपन पीपल हडपा के जो लोग थे उनका जीवन तो हडपा के लोगों का जीवन था उनका समाचिक जीवन कैसा था उनका रालतिक जीवन कैसा था उनका दार्मिक जीवन कैसा था उनका सांसरितिक जीवन कैसा था इस जीवन के जो श्रोत है वो कोई रिटन स्रोत हमें नहीं मिले हडपा सब्वेता की एक लिपी है चित्रात्मक लिपी है लेकिन वह अभी तक पड़ी नहीं गई है इसलिए अडपा सब्वेता कोई लिधित शुर्वत नहीं मिलता है और हमें जो आर्केलोजिकल सोर्सिस है उन्हीं पर जलाई करना पड़ता है खुदाई से ब्रापत समान काफी मि सब्वेता के कि हमें उसका पता लिआने की कोई भ सबसे पहले जो हडपा के लोगों का जीवन हैं उसमें सबसे पहले समाचिक जीवन जो है हडपा के लोगों का वह हम करते हैं तो हडपा के जो लोग थे जैसा कि वहां का पुरा काफिक्स रोध मिले हैं उसी के दार पर यह मान लगा जाता है यही source है हमारे पास हर्डपा के बारे में और आपको पता है कि जैसे history, history में शरोतों का बहुत मैत्व है ULTIMATELY जो history के sources हैं वो ही इतियासका निर्मान करते हैं किसी भी गटना के जितने ज़्यादा अच्छे और उथन्टिक स्रोत मिलते हैं, उतने अच्छे इत्यास का निर्मान होता है। और जितने जीश गटना कमजोवर या कम सुरोत मिलते हैं या मत बेदवाड़े सुरोत मिलते हैं वो उसमें इतियास का निर्मान कठीन हो जाता है और उसमें हमें यही कहना पढ़ता है कि शायद ऐसा ही हुआ होगा तो यही हमारा हडपा के सब्वेता में हमें इस चीज का सामना करना बड़ा है कि इसका कोई लिखत स्रोत नहीं है सारे आर्केलोजिकल सोर्सीज हैं और आर्केलोजिकल सोर्सीज से ही हमें हडपा के लोग के जीवन को समझने की कोशिश की है हालांकि जो archaeological sources होते हैं वो बड़े reliable होते हैं उनमें मन गड़त कुछ भी नहीं होता वरना वो जूट बोलते हैं पर उन्तुम से political history नहीं निकलती है उनसे लोगों का दार्मिक वीचार पता चल सकते हैं उनका RANCEAN का त्रिका पता चल सकता है उनकी तेकनोलोजी पता चल सकते हैं तो प्लीटिकल इस्ट्री का आर्केलोजीकल सोर्षी से पता नहीं चौकता है। हड़प्पा के तर चैनल में सिरफ पामनें से घर्पणा को हमें जीत उसका न्हसे आतुन किया है। सबसे पहले है । समाजी जीवन है सबसे खास बात इना हुआ है सेकेंड जो समाज का वर्गी करण था उसमें परशास्निक लोग, पुजारी, योधा, पशिवपालक, क्रिशिक, वेपारी, शिलिपकार और मजदूर ये उस समय का समाजिक वर्गी करण था ये उस समय के काम दम दे थे इसके लावा लोग जो है, हड़पा की लोग जो है, वो शिलिपकारी में बड़े अच्छे थे, हडपा की लोग बहुत अच्छे शिलिपकार थे, बहुत अच्छे पशिवपालक थे, बहुत क्रिशी भी करते थे और वेपार में भी बहुत बढ़िया थे इसके लावा ये इनका समाजिक वर्गी कर्ण था तो हड़पा के लोग जो है इसमें जो हम उनका अगर मृतिक संस्कार की बात करें तो तीनों चीज़ें सामने आई ये कि हड़पा के लोग जो है अंतिम संस्कार में मूर्टों को गाड़ भी देते थे खुला भी बैक देते थे और जो है जला कर अंतिम संस्कार करने का भी रिवास था और ऐसे श्रोतवा से मिले हैं इसके लावा जो उनकी लिपी है वो चिकरात्राथम की लिपी है वो अभी तक पड़ी नहीं गई है किसी लेह संट वहां इसका निए इसके लावा दोन की सिंगार की वस्तरे बहुत मिली है यानि और फिमेल दोनों ही शिंगार करते थे शिंगार का बहुत सोग था और जो मन्रोंजन के साधन थे वो पश्यू-पक्ष्यों की रड़ाई, दोड, कोई गोटियों की डाइस की जो है गेम्स यह हूंके मन्रोंजन के साधन थे तो इस तरह जो हडपागे लोग है उनका जो अगर हम खान भांदेखें, तो अडपागे लोग शाकारी और मासारी दोनों इपरकार के थे और जो उनकी ड्रेस है, ड्रेस के बारे में वहाँ सूईयां मिली है तो उससे पता चलता है कि वीविंग का काम जो है, होता था और अडपागे लोग सूकती उन्यी और स्वि बरकार के प पर पेंनने थे तो यानि फ्र critique के लोगों का जो magic Rantsen देखा है कि किस प्रकार का स्माजी क्वर्ग सर्ण काम है किस प्रकार के घ्र लेशos थी किस प्रकार की टेक्नोलोजी नक्स भी दूसरा है इनका धार्मी जीवन तो परब हम है जो दार्मिक जीवर हैं उसमें हम यह कह सकते हैं कि भूल सारी ऐसी मूर्थियां मिली हैं जिन पर तेल चड़ाया हुआ है और उसको मात्री देवी का आगया है यानि बर्त की देवी तो सबसे ज़्यादा वही मिली है तो यह कहास लगाए जाता है कि अड़पा के जो लोग है वह मात्री देवी की पूजा करते थे सबसे ज़्यादा इसके अलावा योकी की बहुत सारी मूर्थियां मिली है जिसको पश्यूपति शिवा कहते हैं तो कहते हैं कि वह पश्यूपति शिवा की पूजा करते थे इसके अलावा बहुत सारे ऐसे पेड़ पोदे थे जैसे प बरकर्ति के पूजग थे और हडपा एक लोगों में अंद्विश्वास भी अंद्विश्वास की बावनाईं भी थी तो इस परकार हडपा के लोगों धार्मिक जीवन जो हमें घ्यात हुआ है उसमें यह है कि मात्रीदेवियों पशुपति-सीवा की पूज़ा करते थे और पकसी और कुछ पेड कोतों के वह पूजा करते थे उसके बाद है कि हडंपनी का माश सब्ломोरत क में हनक सब्सक्राइब करते तो और पर उस इसके लावां विपार भोत होता था कि देशिविपार भु और देशिय विपार भी माप थोड़ के बटे मिले हैं दूसरी सब्वेताओं के बीच देशी वेपार भी होता था लोथल जो इसका सेंटर है वहाँ पर डोक्यार्ड मिला है इसका सीता सबूत है कि वह आंकी अडपा की पंदरगार थी तो इस परकार वेपार बहुत होता था और अडपा की लोग वेपारी लोगते जादा और एक जो मुक्या दूंदा हडपा की लोग उनका था शिलपकारी अलगलग शिलपकारी के धंदे जो थे वह सबसे जादा होते थे तो हडपा के लोग शिलपकार थे और वेपारी थे और लोग पशुपालन और कृश्ची भी करते थे यह उनके मुक्या काम दंदे थे और मापतो जीवन कैसा था, उनके काम दूंते कैसे थे, यानि हडपा की सब्वेता है, प्रोस्प्रेस सब्वेता थी, तो ये था हडपा का आर्थिक जीवन, उसके बाद है कि हडपा के लोगों का पॉलिटिकल लाइफ क्या थी, राजिंतिक जीवन कैसा होगा, तो इसमें हम यह कह सकते हैं कि आर्खेलोजिकल सोर्स से पता नहीं चलता है कि कौन राज कर रहा था, या इसकी पॉलिटिकल इस्ट्री क्या थी, परंतु आर्खेलोजिकल सोर्स से जो है, हम इनके दूसरे क्योंकर नहीं चला सकते हैं, इसलिए रिटन सोर्स इसके कोई मिले नहीं है, और जो इनकी लीपी मिली है, एक चितका अत्मक लीपी है, वो अभी तक पड़ी नहीं गी है, परंतु हम यह कहा सकते हैं कि जिस परकार हडपा से पता के सुन्योजित नगर खे, सुन्योजित ग होगा, इसलिए ऐसी सब्वेता को देखते हैं, हम यह पूरा अनुमान लगा सकते हैं कि इनका जो राजनतिक जीवन है, या जो राजनतिक विवस्ता थी, जो परशाशन का वो निश्ची थी, बहुत ही वैल और्गिनाइजड होगा, तो जो हो सकता है, वो कुलीन तंतर हो, हो सकता है, वो पुजारी तंतर हो, हो सकता है, वेपाजियों की शिरेणी राज कर रही हो, हो सकता है, कि राजा हो, तो परशाशन कुछ भी हो सकता है, परन्तों जो है परशाशन बहुत ही अच्छा था, यह ही पॉलिटिकल हिस्ट्री के बारे में हडपा की लोगों के पता चलता है कि ऐसा परश्याशन था जो कि बहुत ही वाल उर्गिनाइज था उसके बाद इनकी कल्चरल लाइफ तो हडपा संबत्ता के लोगों का जो सांस्क्रिक्तिक जीवन था वह भी बहुत सुद्रिड था कि हडपा के लोग लेखन कला में भी अच्छे थे उनकी लिपी चि एक आंशे की मूर्थी बनी वई और बहुत ही अच्छी उन पर काड़ी पलिश भी की गई है तो मूर्थियां बहुत मिली है और नित्त्यकला में बड़े अच्छे थे इसके लावा यह डांस का इनके बहुत मेंतर था जैसे मूर्थियां मिली है डांस करते वेश्चर तो नित्यकला में यह जो है निपून थे और इसके लावा यह जो भवा निर्मान कला है आर्किटेक्चर वो तो दीखी रहा है कि जो इतने पुराणे समय में जो इतने सुन्योजित नगर है बाउंडरी वाल बनी हुए गेट बनी हुए है उपर सिटेडल दुर्ग बनावा है न इस परकार भवन निर्मान कला में अपने समय के मसार बहुत उच्च और सरेष्ट सब्वेता थी है तो इस परकार कला की द्रिष्टी से भी हड़पा के जो लोग है वो बहुत ही उच्च शरेणी के थे उनमें सबी चीजों का वो ग्यान था बड़ी अच्छी इनकी लेखन रखते थे यानि टेकनोलोजी में वो बहुत अच्छे थे तो यह था हड़पा के सब्वेता के लोगों का समाजिक जीवन कैसा था राइंतिक जीवन कैसा था दार्मिक जीवन कैसा था आर्थिक जीवन कैसा था और सांसिक्तिक जीवन कैसा था अब इसके बाद हम करेंगे क सबसेता के केंदर हडपा सब्यता के केंदर हैं तो हडपा सब्यता में सबसे पहले जो खोज हुई है 1922 में वह अडपा और मों जगड़ की हुई है इसको उत्री अडपा सब्यता की राजदाने सबसे जाता है और ये अभी मोजुदा पाकिस्तान के पंजाब के मिंट गुम्री जिले में श्तित है और हडपा से भी ये चीज़े मिली है ये पूरा नगर है सिटेडल है लोवर टाउन है मिट्टी के बरतन मूर्तियां और ये सारे चीज़ें वहां से मिली है विशाल अनाजगरे भी मिला है और ये मोजुदा पाकिस्तान में है इसी तरह दूसरा जो मुख्या सेंटर है जिसको इनकी दक्षनी राज़ा निकाजत है मोजगड़ो उसकी खोच है आर्टी इनरजी ने की थी और वहां भी इसी परकार का जो है नगर है और उसमें सिटेडल है और लोवर टाउन है औ इसाल समान ग्रहा मिला है यह भी पाकिस्तान में है सिंद्रक लर्काना डिस्टिक में यह भी श्थित है और हडपा में 7 परतें़ मिली है जिससे यह पता बेगता है कि नगर बाढबढ से साथ बार खतम हुआ है और फिर दुबारा इसको बसाया गया है ये इनकी दक्षिनी राजदानी भी माना जाता है तो इस परकार ये सबसे मुख्या दो के अंदर है इनके हडपा और मौजोर्डो और दोनों ही पाकिस्तान में हैं मौजोर्डो के दोनों ही भी आडपा के बहुत प्रमप के अंदर है और दोनों ये पाकिस्तान में हैं मौजूदा पाकिस्तान में है वहाँ भी यो है इसी परकार के नगर और ये बस्तवे मीली है इसके लब अफगानिस्तार में भी एक सेंटर मिला है इसका सुतकंदौर वहां भीवों भी इसी कई के अंदर है इसी परकार मोजूता वारत में गुजरात में इसके सेंटर है जैसे रणपूर सेंटर है है भखत्राव है डोलवीरा है लोफ्तल है यह चारई परमु Quick कोज़रात तनां से लोफ्तल जो इनका फानघी ने का सेंट्र है वहां से बोक्य जर्ण लेंक busy नाव फगेरा था तो विदेशी विमार होता था वहां से इसेपर का दोलवीरा जह सेंट्र है वो एक मात्रे ऐसा सेंटर है जिसमें सिटेडल, मिडल टाउन और लोवर टाउन तीन परते हैं बाकि जितने भी सिंदुगाटी या हडपा सब परते हैं जितने भी केंदर हैं उनके दोई नगर जोव में दोई तरह की पार्ट है सिटेडल यानि दुर्ग और लोवर टाउन इसमें मिडल टाउन भी है तो यह इसकी एक खाशियत है इसके लावा यूपी में एक सेंटर है आलमगीरपुर वहां भी हडपा का वो सेंटर है राजस्तान में काड़ी बंगा है वो भी हडपा का एक परमुक सेंटर है और वहां भी ये चिजें इसी परकार की मिली है यह सारे नगर एक दूसरे से मिलता जूरते हैं जो समान मिला हो भी मिलता जूरते हैं इसी परकार हम देखें तो हर्याना और पंजाब में भी संगोल, कोटला, नियमकान, राखी गड़ी, बनवाली, मित्था थल यह जो सेंटर हैं मोजुद्दार हरयाना और पंजाब के अंदर हैं, तो यह इसके परमुख सेंटर हैं शुरु में यह सेंटर मिलिए थें वो, सिझन्दू और उसकी साएक नदियों के आस पास थें बात में इसके center दूर दूर भी मिलने लगे थे इसलिए इसको अड़पा सब्वेता कहने लगे थे अभी भी इसके centers की खोज शुरू है पहले कुछ centers मिले थे अब लगबग सोके लगबग इसके centers मिल चुके हैं और अभी भी कही जगे इसकी खोज चल रही है और वो सकता है आने वाड़े समय में इसके और centers भी भी बिले हैं तो यह था centers of हडपा civilization इसमें एक खास बात और है कि हडपा सब्वेता की खोज ओने से पहले बारत का इतियास और था अंग्रेजी पीरड में यानि आज से 100 साल पर लगबग इस सब्वेता की खोज हुई है तो जब इस सब्वेता की खोज नहीं हुई थी 1920 में तब बारत का इतियास क्या था कि भारत में आर्योंने सब्वेता बसाई सबसे पहले जिसको वैदिक सब्वेता का गया और वैदिक सब्वेता से ही जो आगे सारा सोहन जो आगे सारी स्ट्री मानी जाती है जैसी ही सब्वेता की खोज हुई हडपा सब्वेता गी तो इतियास बदल गया और ये इतियास बना कि भारत में पहले हडपा सब्वेता थी और फिर आरे बार से आये और उन्हाने वैदिक साहिते लिखा और हिंदु दरम जिसके हमक्षनातर दरम भी कहते हैं उसका निर्माण भी आरियों ने किया वैदिक साहिते के मसाल सारे सुरोत वह बिलते हैं तो इस परकार इस्ट्री में sources का बहुत महत्व है पहले शुरोत यह थे कि आरे सब्वेता ही पहली सब्वे तो इसरी चेंज होगी तो रोज जो होते हैं इतियास में वो बहुत मेर तकूर्ण होते हैं वो इतियास को बदल भी देते हैं तो यह सो साल के बना कि पहले अरथ पाती बाद मिलते रहते हैं इस्ट्री के sources जो हैं मिल्ते रते हैं लगातार खोच धारी रती है कि इस्ट्री के नई-ने sources बले और इतियास कि जादा से जादा जांतारी जैन्टरी ज हैं मिले तक इस परकार इस्ट्री जो है 100 साल पर यही है कि हडपा सबेता पर लेती इसीं परकार हडपा का जो निर्माता थे उसको लेकर भी कन्फ्यूजन है कुछ विदेशी त्यासकार और उसमेकनिकम भी है उन्होंने यह का कि हडपा सब्यता को देखते हुए यह लगता है कि इसकी स्थापना जो अस्थानिय लोगों में नहीं की बार से मैसुक टैमिया से और महां से मद्देशिया से लोग आये थे और वेपार चलता था और उन्होंने यहां पर आके यह सब्यता बसाई है प्रमतुबाद में जातर रित्यास करूंगा यही मत बढ़ा कि इतने प्राणे समय में इतनी जुदा माईग्रेशन नहीं होती थी और यह जो सब्यता है जिसको हमके हडपा की सब्यता बोलते हैं इसका निर्मान जो है वो यहां के स्थानिय लोगों ने किया लोग आदी मा पांच एक जार साल में वो इस सब्यता की स्टेज में पहुंच गए और लोग जो है कुछ नगर बन गए और बाकी लोग गाओं में या कंट्री साइड में भी रहते थे तो लगबग यही फिर बात में निकल कर आया कि हडपा सब्यता जो है वो यहां उसके जो निर्माता ह वो यहांके स्थानिय लोग हैं नेकी विदेशी हैं और यह जो हडपा सब्यता के जो निर्मान हुआ है वो एक नेचुरल बर्सेस है कि न पशानकाल में लोग यहांके खेती करने लगे और उसके बाद ड्वेल्मेंट हुई और उसके बाद धीर धीर खेती अच्छी तरह स खेती गंदर और पश्युपालन खेती बाड़ी के साथ सशिल्पकरी धंदों का विकास हुआ फिर वेपार का विकास हुआ और इनका विकास होने से फिर सैरी सेंटर्स बढ़ने लगे और उसी का परणाम था गयारपा में नगर थे और बाकी ग्रामेन विवस्ता भी थी त प्रसेस था और यहां के स्थानिय लोगों ने ही जो है हडपा सब्यता का निर्मान किया था तो यह आज का मारा टॉपिक था जिसमें हमने सारा डिटेल में किया कि हडपा सिवलाइजेशन जो है इसका नाम करण जो हडपा क्यूं है या पहले इसको सुन दूबाटी की सब् किया फिर इस सब्यता की खोज कैसे हुई फिर किस ताइम पर यह सब्यता रही इसका टाइम पीरिट क्या है उसके बारे में लग लग मत क्या है फिर हमने इस सब्यता का पतल कैसे हुआ होगा उसके बारे विचार किया फिर हमने हडपा के लोगों के जीवन के बारे में जो ह वीचर्ज थी टाउम प्लेनिंग थी उसकी बात की तो मुझे पूरा आशा है कि आज आपने जो है इस पूरे लेक्चर में हड़ापा के बारे में जो भी आपको नौलेज में ने दी है इससे आप काफी इंडिस टुवेंगे और आपकी इस टॉपिक के पर अच्छी पकड़ योगी, THANK YOU